सब्सक्राइब कीजिए इन टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेकनोलजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों Android Mobile तो हम सभी यूज़ करते हैं लेकिन अगर आप अपने Android में PC या लैपटोप का इंटरफेस यूज़ करना चाते हैं तो इस वीडियो को आगे तक जरूर देखी आज मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप एक सिंपल एप के जरीए अपने Android को एक PC या लैपटोप में कनवर्ट कर सकते हैं नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है नवीन आप देख रहे हैं एंड टेक्निकल दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजे और वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर कर दीजे अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इस app को install कर सकते हैं इसके लिए हमें अपने play store पे जाना होगा दोस्तों आपने play store पे आ चुके हैं आपको यहाँ पे search करना है computer launcher और यह app निकल के आपके सामने आ जाएगा दोस्तों इसका logo आप अच्छे से देख लिजे आपको यही app install करना है क्योंकि यह काफी trusted app है और अच्छी ratings इसको मिली हुई है 4.5 कि इसकी rating है और 1 million से ज़्यादा logo ने इसे install कर रखा है दोस्तों हम इसे open करते हैं मैं इसका link का आपको description में दे दूँगा आप वहाँ से इसे install कर सकते हैं दोस्तों इसमें आपको कुछ भी ज्यादा कुछ करने की जरुरत नहीं है जैसे आप इसे open करेंगे तो यह आपकी screen window को बिलकुल ही एक desktop window की तरह है convert कर देगा और आपको इसमें कुछ भी settings करने की जरुरत नहीं है बिलकुली simple app आई है जैसे आप देख पारें हमारा phone app बिलकुल desktop window की तरह है खोल रहा है जैसे हम यहाँ पे click करते है इस PC को तो यह बिलकुली एक laptop और desktop की तरह है खोल रहा है नीचे जैसे इसमें start window भी दिया हुआ है अगर आप उसे click करते हैं तो आपकी apps यहाँ पे खुल जाएगी जितने भी apps आपके phone में install हैं वो सभी apps यहाँ पे दिखने लग जाएगे तो काफी अच्छा interface इसका लगा मुझे और नीचे इसमें dialer दिया हुआ है dialer को click करते हैं तो dialer आपका खुल जाएगा यहाँ से यहाँ पे एक आपका message का icon बना हुआ है और यहाँ से आप internet का access कर सकते हैं काफी अच्छी app है अगर आप अपने phone में computer का थोड़ा interface यूज़ करना चाहते हैं तो आप इससे app को install कर सकते हैं यहाँ से आप अपने bluetooth, wifi और इनकी access देख सकते हैं चेक कर सकते हैं battery level चेक कर सकते हैं सभी एक हिसाब का इसमें recycle bin भी दिया हुआ है तो मैंने use तो नहीं करके देखा लेकिन आप use करके देखी कि आपकी delete जो files है उसको recover करता है कि नहीं तो मुझे comment box में जरूर बताएं दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा comment box में मुझे जरूर बताएं अच्छा लगा तो like जरूर कीजिए ताके हम आपके लिए ऐसे वीडियो और लाते रहें और चैनल को subscribe करना न भूलें और वीडियो को share जरूर कर दीजिए ताके आपके और भी दोस्तों को इसके बारे में पता लग सकें और इसे use कर सकें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद